नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजगुरु शर्मा आप सभी भाइयों करता हूँ प्रणाम और तहे दिल से करता हूँ आप सभी का अभिनंदन। तो मेरे दोस्तों, आज जो हम जानकारी देने जा रहे हैं वो बहुत ही सटीक जानकारी देंगे। जैसे कि जिस घर में इन बातों का ध्यान रखा जाता हो, ऐसे घर में लक्ष्मी को आने से कोई नहीं रोक सकता। ऐसे घर में स्वयं चलकर आती है लक्ष्मी जी। तो मेरे दोस्तों, इस बात को रोककर पहले हम आपको बता देना चाहते हैं कि यदि आपने हमारा शब्द ज्ञान चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे शब्द ज्ञान चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो भी आपको हमारी ऑडियो वीडियो अच्छी लगती है उसे लाइक एंड शेयर करें। तो मेरे दोस्तों, आज हम ऐसी बातें बताएंगे, अगर जिस घर में इन बातों का नियम पालन किया जाता हो या जिस घर में ऐसे लोग रहते हो, वहाँ स्वयं लक्ष्मी जी चलकर आती हैं और लक्ष्मी जी को आने से कोई नहीं रोक सकता। तो ये बहुत सारी बातें ऐसी हैं, इन्हें ध्यान से सुनें। जैसे कि जिस घर में रहने वाले व्यक्ति सदाचारी होते हैं, साफ सफाई से रहने वाले लोग होते हैं, कोमल और मधुर मीठी वाणी बोलने वाले लोग होते हैं और व्यापार या खेती जैसे कार्य में मन लगाकर मेहनत करते हैं, काम करते हैं, कोई भी त्यौहार के दिन मैथुन ना करते हों, जो कभी अंधेरे घर में ना रहते हों, जिस घर में नारी का सम्मान किया जाता हो, जिस घर में अभिमानी और घमंडी किस्म के लोग ना रहते हों, जिस घर में आदर सम्मान किया जाता हो, जिस घर में लिमिट से ज़्यादा खर्चा ना करते हों, जिस घर में बेफालतू का कर्जा लेकर यूं ही पैसा ना उड़ाते हों, तो ऐसे घर में यदि इन बातों का पालन किया जाता हो तो ऐसे घर में लक्ष्मी जी स्वयं चलकर आती हैं। ऐसे घर में लक्ष्मी जी को आने से कोई नहीं रोक सकता। तो मेरे दोस्तों, आप इन बातों का पालन कीजिए। अगर आप दुखी हैं, परेशान हैं, अगर इन बातों का पालन करेंगे तो लक्ष्मी जी आपके घर में स्वयं चल कर आएंगे और लक्ष्मी जी को आने से कोई नहीं रोक सकता। तो मेरे दोस्तों, आज जो हमने बताया है ये लक्ष्मी जी का के बारे में बताया है कि लक्ष्मी जी कैसे रजू होती हैं, लक्ष्मी जी कैसे घर में आती हैं, तो ये मैंने आप लोगों को विस्तार से बताया है। तो मेरे दोस्तों, अगर आपको मेरी ये ऑडियो वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे शेयर करें एंड लाइक करें और आपकी कोई भी समस्या है तो मुझे कमेंट करें। मैं ज्योतिषाचार्य पंडित राजू शर्मा आप सभी को मेरा नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।